अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। अच्छा जी, तो पिटारा ने पहले तो वो लाइव आई, उसमें आके वो बोली कि मैं नहीं आना चाहती थी, मैं नहीं आना चाहती थी, लेकिन मैंने प्रॉमिस कर दी थी, इसके लिए मैं लाइव आई हूँ और बस मैं जा रही हूँ, मैं बंद करके जा रही हूँ, नीचे सब जने मेरा वेट कर रहे हैं, बच्चे नीचे है, तो मैं जा रही हूँ, मैं जा रही हूँ। और जब वीडियो चालू की तो पता चला कि ये औरत तो ऊपर ही थी और वहीं पे टाइम पास कर रही थी, ये कोई नीचे नहीं थी। इसने बोली थी लाइव में कि सब जने नीचे है, सब जने आए हुए हैं, जबकि ये औरत ने जब दिखाई तो घर में कोई भी नहीं था। कौसर भी बाद में आई थी, बच्चे भी इधर उधर थे, कोई बच्चा नहीं नजर आ रहा था। लेकिन इसने इतना झूठ बोली लाइव में बैठ के कि मैं आ, बच्चे नीचे बैठे हुए मेरा वेट कर रहे हैं, मेरा इंतज़ार कर रहे हैं, अब मैं जा रही हूँ, आर्टिकल को लॉन्च करने के लिए जा रही हूँ। और बाद में फिर ये जाहिर सी बातें गई और ये वीडियो में इसने लॉन्च की है। और ये जो कपड़े पहन के पिटारा तू सीना दिखा के बाल खुले रख के किसको दिखाना चाहती है, किसको जताना चाहती है? अगर गोचू को देखेंगे तो वो डेली के कपड़े में, बच्चों की तो हालत ऐसी रहती है कि तरस आता है तेरे बच्चों के ऊपर। तो तू इतना क्यों तैयार हुई थी? तेरे अब्बू की बारात थी, तेरे अब्बू का वलीमा था, और ये हर चीज़ में, हर सेलिब्रेशन में सेलिब्रेशन में तू ये गले में दुपट्टा डाल के अपने मम्मी दिखाने का ये सारा कांड क्यों करती है तू? तूने ये तो नहीं की कि हाँ चलो भाई एक चीज में से मैं निकल के दूसरी में जा रही हूँ, जहाँ पे बिजनेस नाम की कोई चीज है, वहाँ पे कोई गंदगी नहीं होगी, कुछ नहीं होगा, तो मैं वहाँ जाके बिजनेस करूंगी और मैं उसमें सफल हूँ, ताकि ये वाईटी की भी मुझे ज़रूरत ना पड़े। तो जब ऐसा इंसान कोई काम करता है, शुरू करता है ना, तो ऊपर वाले का नाम जरूर रहता है, चाहे कोई हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, जिसका जो भी धर्म है ना, वो लोग है ना ये सारी चीज़ जरूर करते हैं। पहले ऊपर वाले को याद करते हैं, फिर अपना काम शुरू करते हैं। कोई भी अच्छा काम रहने दो, ज़रूरी नहीं है कि बिजनेस में ही, कोई भी अच्छे काम के लिए ऊपर वाले को thank you बोल के अपने अपने तरीके से शुक्रिया अदा जरूर करते हैं। लेकिन ये औरत ये औरत किस तरह से कोई भी चीज़ शुरू करती है, अपना सीना दिखा के शुरू करती है, गंदगी करके शुरू करती है, बाल खुले रख के गैर मर्दों को अपना जिस्म की नुमाइश करवा के शुरू करती है, और फिर एंड में आती है बोलती है मेरे साथ धोखा हो गया, मेरे को लोगों ने ठग लिए, मेरी ले लिए। तो भाई तू वही लायक है पिटारा। और ये सब ड्रामे हैं, ये बिजनेस बिजनेस ये सब करने का इसका कोई शौक नहीं है, और ना ये बिजनेस करेंगी ना ये बिजनेस चलेगा। इसको बनना था मॉडल, ठीक है, और ये जानबूझ के ये सारा कुछ कर रही है। या तो बिग बॉस वाले मुझे बुला ले, या मुझे पाकिस्तान से ही कोई ड्रामे वाले, कोई मूवी वाले, कोई मुझे साइन कर ले। ये बिजनेस के नाम पे ये ऐसे चल के दिखाना, अपने जिस्म की नुमाइश करना, अपना फिगर दिखाना और ये दिखाना कि देखो मैं तो हो गई हूँ चालीस पैंतालीस की, लेकिन मैं बहुत जवान हूँ, ये सारा कुछ दिखाना, ये है ना ऑडिशन दे रही है ये, ये अपने बिजनेस के लिए नहीं कर रही है। जो लोग बिजनेस करते हैं ना, वो लोग इतना ये नहीं करते हैं कि खुद ही मॉडल बन जाते हैं। उन लोग मॉडलों को हायर करते हैं, उनसे ये सब काम करवाते हैं, ना कि खुद बनते हैं। और मॉडल, मॉडल भी जो रहती है वो क्यों मॉडलिंग करती है? ताकि आगे उनको और काम मिले, आगे से बढ़ के आगे, आगे से बढ़ के आगे जाके उनको मूवी मिले, कोई ड्रामे मिले, कोई शो मिले, इसके लिए वो लोग मॉडलिंग करती है। और ऐसे ही छोटी छोटी चीज़ों से ही वो लोग शुरुआत करते हैं, जैसे किसी के कपड़े प्रमोट कर दिए, किसी की ज्वेलरी, फिर साबुन सरफ, ऐसे करते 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 उनको एक ना एक दिन बुलंदी पे जाने का मौका मिल जाता है। तो ये वही कर रही है भाई, इसको कोई बिजनेस वगैरह नहीं करना है, इसको करना है मूवी, इसको करना है सीरियल ड्रामे, और इसको मौका मिल नहीं रहा है, कोई इसको पूछ नहीं रहा है, तो बस इसको बहाना मिल गया बिजनेस के नाम पे मॉडलिंग करने का, जिसके अंदर इसने अपने सीना दिखा दिखा के दिखा दिखा के एक वो चश्मिश को हैरान की होंगी, और दूसरा वो Babar को, तीसरा वो अकबर तो था ही वहाँ पे, जो कि उसकी नीयत तो हमेशा इसके सीने पे ही जाते रहती है, इसके पिछवाड़े पे ही देखते रहता है। तो ये उन लोगों को खुश की। और गोंचू का तो यार बोल ही नहीं सकते ना, गोंचू तो सिर्फ और सिर्फ ड्राइवर है। अब बताओ कि वो चश्मिश के आने का क्या तुक बनता है, चश्मिश क्यों आया होता है, ये बात तो समझ नहीं आई। बाकी हाँ, कौसर नजर आई और कौसर को बोल रही है कि बहुत अच्छा लगा, मेरी खुशी में आ गई, मैंने बुलाई तो फटक से आ गई। क्यों भाई, पहले तो तू रो रही थी कि कौसर मेरी खुशी में खुश नहीं होती है, मैंने इसको बुलाने भेजी, मैंने इतनी तैयारियां करके रखी तो कौसर नहीं आई, तो अभी क्यों आ गई कौसर? तूने ऐसा कुछ नहीं की है कि कोई चीज़ को रिवील की है, खाली पब्लिक हुई है, वो भी तूने वीडियो में नहीं दिखाई है कि मैंने किस तरह से आर्टिकल पब्लिक की हूँ, किस तरह से मैंने प्राइस और ये वो सब चीज़ें डाली हूँ, वीडियो में नहीं दिखाई तूने। तो फिर इसको बुलाने का क्या तुक बनता था? क्योंकि ये बनता था कि जितने भी लोग इसके कारखाने में काम कर रहे हैं, एक तो उनकी दावत, दूसरा इसके जो रिश्तेदार हैं उनकी दावत, और तीसरा कौसर की दावत, क्योंकि कौसर ही सेवेंटी परसेंट इसका काम करवा रही है। कौसर है जो इसके बिजनेस के अंदर काम कर रही है। और मैं एक बात और बता दूं, ये कोई थान कच्चे कपड़े ये सब ला के कपड़े वपड़े नहीं सी रही है, ये है ना रेडीमेड कपड़े लेकर आ रही है और उनकी डिजाइन थोड़ी बहुत चेंज कर रही है। जैसे थोड़ी सी सिलाई खोलना, आस्तीन में लेस लगा देना, एक बटन लगा हुआ है वहाँ पे चार बटन और लगा देना, गले में थोड़ी सी गोटा पट्टी और गोटा पट्टी और ये सारा कुछ लगा देना। इस तरह से कपड़ों का लुक थोड़ा सी चेंज करके उसके ऊपर अपना खुद का लेबल लगा के और ये सेल कर रही है। इस तरह के काम कर रही है ये, ना कि इसकी खुद की एक क्रिएटिविटी है, ना इसका खुद का दिमाग है, ना इसका खुद का बिजनेस है। लोगों के कंधे पे चढ़ के खुद के बिजनेस का बोर्ड लगाने की कोशिश कर रही है घटिया औरत।
और क्या हुआ बीबी, ऐसे तो तुझे बड़ी अम्मा याद आ जाती है, मरे हुए अब्बू को तू बड़ा याद करती है सिंपैथी लेने के लिए, और इस टाइम पे तुझे याद नहीं आई, अपनी अम्मा याद नहीं आई और अपने मरे हुए अब्बू याद नहीं आए कि मेरे अब्बू ने सपना देखे थे मेरी बेटी बड़ी होके मेरा नाम खराब करेंगी। हैं, रोना नहीं आया, आंखों में आंसू नहीं आए? ऐसे दिखा रही है, ऐसे जता रही है, पता नहीं कौन सा बड़ा कांड कर दिए, कौन सा बड़ा तीर मार लिए बीबी तूने। हाँ, चोरी के सारे तू आइडिया चुरा रही है, तू कपड़े चुरा रही है, कलर चुरा रही है, डिजाइन चुरा रही है, हर किसी की चीजें तू चुरा चुरा के ऑनलाइन कपड़े मंगा के, वो जो बता रही थी ये कि ऑनलाइन ये पार्सल आया है, ऑनलाइन वो पार्सल आया है, अभी समझ गए आप लोगों को क्या पार्सल आए हुए थे, सब ये कपड़े आए हुए थे। और ये गाड़ियों में बैठ के सिर्फ लेस, बटन, धागे ये सब लेने जा रही थी। और जाहिर सी बात है मशीनों की जरूरत पड़ेगी ही ना, लेबल लगाने के लिए मशीन चाहिए रहती है, साइज का लेबल लगाने के लिए मशीन चाहिए रहती है, और फिर वो मशीन के थ्रू ही तो लेसें लगेंगी और मशीन के थ्रू ही तो उसका साइज चेंज होगा। और ये सारा कुछ ये कर रही है और बोल क्या रही है कि मेरा बिजनेस है। भाई किस चीज का बिजनेस, किसको बेवकूफ बना रही है? और कौसर को देखो, इतने ये वीडियो में बार बार बोली कौसर तुमने देखे कपड़े, कौसर तुमने कपड़े देख लिए, तुमने देखे कपड़े, जबकि कौसर के पास में जरा सी भी इंटरेस्ट था ही नहीं, उसके मुंह से नजर ही नहीं आ रहा था कि उसको इतना सी भी इंटरेस्ट है कपड़े देखने। जाहिर सी बात है उसके हाथ में वो कपड़े रेडी हुए हैं, वो खुद उसमें लेसें लगा रही होंगी, बटनें लगा रही होंगी, तो वो क्यों इतना इंटरेस्ट दिखाएंगी। और बोल रही है चालीस लोग, चालीस लोगों को मैं गिफ्ट दूंगी। सुमेरा को बोल रही है जल्दी से अम्मी को बोलो, जल्दी से बोलो ऑर्डर करने के लिए, आज ही बोलो ऑर्डर करने के लिए, क्योंकि मैं ना चालीस गिफ्ट देने वाली हूँ। मतलब इसकी नीयत यही है कि मैं घर के घर में ही वो चालीस गिफ्ट दूं, बाहर वालों को ना दूं। जबकि लोग बिजनेस शुरू करते हैं ना तो घर वालों को छोड़ के जो भी बाहर की पब्लिक है ना उनको गिफ्ट देते हैं, घर वालों को नहीं देते। चाहे वो पहले ऑर्डर करे, चाहे बाद में करे, फर्स्ट करे, सेकंड करे, कुछ भी करे, गिफ्ट उनको नहीं दिया जाता है, बाहर वालों को गिफ्ट दिया जाता है। इसी तरह से अपने कस्टमर बनाए जाते हैं। लेकिन ये इतनी चिंदी चोर, इतनी भिखारन औरत है कि घर वालों को बोल रही है तुम लोग पहले ऑर्डर कर दो क्योंकि मैं गिफ्ट देने वाली हूँ। वाह पिटारा, यहीं से तेरी औकात पता चलती है। अच्छा यहाँ पे देखो सुमेरा हो गई या Babar हो गया या आ, वो चश्मिश हो गया या कौसर हो गई, सभी ने अपना अपना कैरेक्टर बहुत अच्छे से वहाँ पे ये किए कि कौसर बोल रही है मुझे ये पसंद है, ये बोल रही है मुझे और कौसर को कपड़ा लेके दो। अब यहाँ पे आप लोग इनकी खुद की बातें सुनो हाँ। और वहाँ पे सुमेरा कहती है कि मैंने मेरी अम्मी को लिंक भेज दी हूँ कि आप है ना यहाँ से ऑर्डर कर लें। अच्छा दूसरी बात फिर ये बोल रही है कि मेरी अम्मी ने बोली है कि कहाँ डाली हो कपड़ा, आ, मुझे क्यों नहीं दिखाई दे रहा। पहली बात तो अगर के।
इसकी अम्मी के पास में इंस्टाग्राम नहीं है, जाहिर सी बात है, इसने खुद ने बोली है कि बहुत सारे लोगों के पास में नहीं है और मुझे नहीं लगता कि इसकी माँ को इंस्टाग्राम का पता होगा। तो क्या ये जिस टाइम पे वहाँ पे पब्लिक की अपनी अम्मा को अलग से नहीं भेज सकती थी फोटो? भेज सकती थी, लेकिन इसका अलग ही चल रहा है कि अम्मी को पेज नहीं मिल रहा, अम्मी को इंस्टाग्राम का नहीं पता, ये अलग ड्रामा। अच्छा, थोड़ी देर के बाद में Babar को ये पूछ रही है कि तुमने कितने ड्रेस ऑर्डर किए, तो वो बोल रहा है कि मैंने चार ड्रेस ऑर्डर किए और एक मेरी सासू माँ के लिए। सुमेरा बोल रही है मैंने अम्मी को पेज भेज दी हूँ, वो ऑर्डर करेंगी। पिटारा बोलती है अभी के अभी ऑर्डर करने बोलो ताकि मैं उनको गिफ्ट दूँ। Babar बोलता है मैंने एक ड्रेस मेरी सास के लिए ऑर्डर कर दिया हूँ। तो ये सब मिल के ना सब ड्रामा कर रहे हैं, फेक ड्रामा। और ये जो फिर आके एंड में क्या बोल रही है, स्टॉक आउट हो गया है, ख़त्म हो गया है, अब मैं ये वाला निकाल रही हूँ, अब मैं वो वाला निकाल रही हूँ, ये कलर लॉन्च कर रही हूँ, वो कलर निकाल रही हूँ, ये ख़त्म हो गया, वो ख़त्म हो गया। अरे भाई तेरे घर वाले ही सारे कपड़े ले रहे, बाहर का तो अभी तक के नज़र ही नहीं आया। पहले बोल रही है कि बाहर कंट्रियों में हम नहीं भेजेंगे अभी, अभी वो सारा कुछ हुआ नहीं है, मेरी वेबसाइट रहती तो वहाँ पे एक साथ सौ सौ ऑर्डर हो जाते तो हमें थोड़ा सी इजी पड़ जाता। और फिर बोल रही है कि स्टॉक ही ख़त्म हो गया। अरे किसको बेवकूफ़ बना रही है? अगर के सौ ऑर्डर आ जाते तो कहाँ से डिलीवर करती? जब तू बता रही है कि स्टॉक ही ख़त्म हो गया, छः छः पीस तूने रेडीमेड मंगाई है और उसी के अंदर थोड़ा बहुत काला कांडी करके तू अपने ही खानदान वालों को, अपने ही घर वालों को बेच भी रही है और फिर बोल रही है स्टॉक ख़त्म हो गया। थोड़ी देर के बाद बोल रही है इसमें से कुछ कपड़े हैं जो मैं गिफ्ट भेजने वाली हूँ। अरे पिटारा कर क्या रही है? खुद को ही कितना एक्सपोज करेंगी, अपने फेक बिजनेस को कितना एक्सपोज करेंगी। अब बताओ कि कम स्टॉक रहता तो ये खानदान वालों को बिजनेस से मतलब ऑर्डर करने देती। ये बोलती ना कि बाहर मुझे भेज लेने दो, तुम लोगों का क्या है, तुम लोगों को तो मैं फिर से दे दूंगी, फिर से बन जाएगा तो तुम लोग ले लेना। खानदान वालों को ही ऑर्डर करने लगा रही है। फिर बोल रही है बाहर से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया, बहुत ऑर्डर आ रहे, बहुत ऑर्डर आ रहे। अरे पिटारा किसको बेवकूफ़ बना रही है? हाँ, Babar बोल रहा है कि अभी तक के मुझे रिस्पॉन्स नहीं आया, मैं ऑर्डर किया मुझे रिस्पॉन्स नहीं आया। और उसको क्या नाम है, इसकी सौतन कौसर को बोल रही है कि ठीक है तुमको ये पसंद आया है ना, मैं ये कपड़ा उठा के साइड में रख देती हूँ। Babar को ऑनलाइन लेने का है और इसको उठा के रख देती हूँ। किसको बेवकूफ़ बना रही है बीबी? हाँ, किसके लिए ड्रामे कर रही है? ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाने के लिए? थोड़ी सी ना शर्म कर ले पिटारा। मुझे तो जब इतनी हंसी आई, ये औरत किचन में गई और किचन में जाके बोलती है कि मैंने ना आज ये खाना बाहर से मंगवा ली हूँ बना के, क्योंकि अगर के मैं नहीं मंगवाती ना तो मेरे पास तो इतना टाइम ही नहीं था, मैं कब खाना बनाती। ओ बीबी तू वैसे भी कौन सा खाना बनाती है? हाँ, तेरे पास वैसे भी कौन सा टाइम होता है? तेरे बच्चों की हालत देख, तेरे घर की हालत देख, तेरे घर के किचन की हालत देख, उसमें आए दिन सिर्फ वो चावल बन रहे होते हैं जो कि अन्नू बनाती है।
और तेरी, हाँ तेरी खुद की हालत तू बराबर सुधारते रहती है। फाउंडेशन लिपस्टिक के बिना कैमरे में तेरा मुंह नहीं जाता, चार बजे से पहले तेरी टांगे नीचे नहीं होती, सोते पड़े रहती है आराम से। फिर यहाँ पे आके इतनी बड़ी बड़ी बातें करना, मेरे पास में टाइम नहीं है तो खाना कब बनता नहीं बनता। बीबी तू वैसे भी नहीं बनाती है खाना, खाली खाना बनाना ही काम नहीं होता है, पचास काम होते हैं घर में जिसमें से तू एक भी नहीं करती है। तो यहाँ पे आके बड़ी बड़ी बातें ना किया कर। सारा कुछ देखने के लिए इसने मैनेजर रख ली है, ऑर्डर लेने के लिए आदमी इसके घर के अंदर घुस के बैठे हुए हैं। जबकि इसने ये बोली थी कि मैं घर के अंदर बिजनेस का एक भी नहीं चीजें लाऊंगी, ना मैं अपने वीडियो में दिखाऊंगी, वो सब कारखाने में होगा, मैं वहां जाके वीडियो नहीं बनाऊंगी, मैं कोई चीज अपने वीडियो में नहीं लेकर आऊंगी और घर में बिल्कुल भी मेरे बिजनेस को लेके कोई काम नहीं होगा। तो फिर अब ये, ये जो सेटअप तूने बनाई है वो घर में, वो सेटअप को संभालने वाले आदमी घर में, वो आदमी कौन है वो भी बता दूं मैं पिटारा। हाँ झूठी मक्कार कहीं की। आप लोगों को याद होगा जिस दिन इसके घर में प्रिंट आया था, प्रिंट निकालने वाली मशीन आई थी, तो वो दिन कौन बैठा था कुर्सी के ऊपर चढ़ के? कंप्यूटर इनके घर में किसको चलाने के लिए आता है? बिल्कुल ये अपने दोनों बच्चों से ऑर्डर करवा रही है, काम करवा रही है, झूठ बोल रही है ये कि वहां पे मैनेजर बैठे हुए हैं, दो आदमी बैठे हुए हैं, उनसे इतना नहीं हो पाएगा जितना हो पा रहा है उन लोग कर रहे हैं। कौन कर रहा है वो? इसके दोनों बच्चे तैयबा और मुस्तफ़ा से करवा रही है। ये झूठ बोल रही है कि कोई आदमी बिठाई हूँ कंप्यूटर के आगे और उन लोग कर रहे हैं ये सब, झूठी मक्कार है ये। ये इंस्टाग्राम पे बैठ के ऑर्डर ले रहा है मुस्तफ़ा और लिख रही है तैयबा, ये दोनों जने मिलके काम कर रहे हैं। बाकी ये Babar की तो ओवर एक्टिंग खत्म ही नहीं होती है, इतना ज्यादा, इतना ज्यादा गिरा हुआ आदमी है, इतना ये पैसों के लिए मरता है ना कि आके इतनी बड़ी बड़ी बातें करना कि बहुत अच्छा कपड़ा है और बहुत अच्छा होगा, बहुत तरक्की मिलेंगी, ये होगा वो होगा। अरे बस कर दे Babar, कितना चाटेगा, तेरे आगे भी अल्लाह ने औलाद दिया है। किसी और को तुम लोग फ्रॉड करके ठगोगे तो अपनी गोदी में भरोगे, समझ आया? तुम लोग यहाँ पे ठगते हो ना, तभी तुम्हारी फिर गाड़ियों का इसका उसका ये सब में से खर्चा निकलता है। दूसरों को बेवकूफ बनाना बंद कर। जब देखो जब इतनी तारीफें करेगा, इतनी तारीफें करेगा जैसे पता नहीं, अ, कितनी सच्ची और अच्छी है इसकी मालकिन, घटिया आदमी। और बेशरम औरत, क्यों टी सिस्टर की याद नहीं आई? टी सिस्टर का जिक्र नहीं की कि टी सिस्टर भी काश ये दावत पे आई होती, ऐसे ही बोल देती, थोड़ा सी डिले कर देती, उनके घर में मौत मैयत हुई है और तू पार्टियां कर रही है, कितनी बेशरम है ना। अगर तेरी माँ मरी होती और तेरे चाटू अगर इसी तरह से सेलिब्रेट कर रहे होते तो कितना तेरे को दुख होता ना, खूब सिंपैथी बटोरती। लेकिन नहीं भाई, दूसरों, दूसरों का दुख है ना, ये औरत को कहीं पे भी नजर नहीं आता, ये अपनी अय्याशियां अपने ही इसमें रहती है। वो बोलते हैं ना अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता, उस तरह की ये घटिया औरत है। अच्छा, इसने एक और बहुत बड़ा झूठ बोली है कि अभी बाहर नहीं क-, मतलब बाहर कंट्री का अभी ऑर्डर नहीं ले रहे हैं, पाकिस्तान के ही बहुत सारे ऑर्डर आ रहे हैं और यहीं पे सारा स्टॉक आउट ऑफ स्टॉक हो गया है। और इस तरह की इसने बातें की है और इसने बोली है कि अब हम करेंगे, थोड़े टाइम में चालू करेंगे कि बाहर कंट्री का भी हम लोग कर सके। और इसने बोली है कि इंडिया वाले हैं तो दुबई से वाया वाया लो, जबकि आप लोगों को पता है कि मेरी भी ऑडियंस है ना 80 से 90% इंडिया की है और इंडिया में कपड़े इतने सस्ते और अच्छे मिल जाते हैं, मतलब कंपेयर करेंगे अगर पाक के तो इंडिया में बहुत सस्ते हैं अगर पाक से कंपेयर करेंगे तो। तो बताओ कि कौन बेवकूफ़ है जो इसको वाया वाया करके टैक्स भरेगा और शिपिंग चार्ज भर के इस घटिया औरत के घटिया कपड़े लेगा। और इसके सपोर्टर बैठ के भौंक रहे हैं कि हेटर लोग उसकी बुराई कर रहे हैं, पहले ही शुरू हो गए, पहले कपड़े को छू के देखो। क्यों छू के देखे भाई, क्यों मंगाए जब हमारे इधर अच्छे कपड़े मिल जाते हैं। और नहीं लेना है ऐसी फ्रॉड औरत से जो कि जीजाओं के नीचे जा जाके सोने वाली औरतें हैं, ऐसी औरतों से क्यों ले। हाँ, छूने के लिए खरीदना तो पड़ेगा ना, क्यों खरीदे, इतने किसी के पैसे हराम के आए हैं जो इसका खरीदे। तो थोड़ी सी ना शर्म कर लो, तुम लोग खुद खरीद लो, तुम लोग को तो अभी आने वाले हैं ना फ्री के, पहन के खूब तारीफें करना, खूब तारीफें, घटिया औरतें। अच्छा दूसरी बात के ये जो बोल रही है कि अभी बाहर कंट्री का हम लोग नहीं कर रहे हैं, अभी फिलहाल में यहीं का चालू है, तो भाई तूने ये जो वेबसाइट खोली है, वेबसाइट, हाँ इंस्टाग्राम को बोल रही है वेबसाइट, पागल औरत, तो तूने ये जो इंस्टाग्राम पेज ओपन की है तो यहाँ पे थोड़ी ना ऐसा होने वाला है कि इंडिया वाले ही सौ-, वहाँ पे ऑर्डर देंगे या पाक वाले ऑर्डर देंगे या बाहर कंट्री वाले। तुझे नहीं खोलना चाहिए था ना, इतना ही तुझे ड्रामा था तो पहले ही बोल देती कि जहाँ पे मैं हूँ लोकल एरिया, एरिया में खाली मैं अभी करने वाली हूँ तो आप लोग मुझे मैसेज ना करें। मुझे बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि हमारा ऑर्डर है ना रिसीव नहीं हो रहा, ऑर्डर नहीं पकड़ा जा रहा। लख ही लानत है तेरे ऊपर घटिया औरत, इतने कौन से तूने भारी कपड़े बना दिए कि ऑर्डर नहीं हो रहा है, तुम लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो। बोली बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, बहुत अच्छा मिल रहा है। वो तो वक्त बताएगा कि कितना अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और कितने अच्छे काम कर रही है तू। बस भाई आप लोग वेट करो, थोड़े ही दिन में ये औरत आएंगी रोना धोना करते हुए कि मेरे को धोखा दे दिए, मेरे साथ में ये कर दिए, मेरे साथ वो कर दिए, मैं मर गई, मैं लुट गई, मैं मिट गई, इस तरह से ड्रामे लेके बहुत जल्दी आने वाली है। क्योंकि ये बिजनेस विजनेस है ना, इसका ना तो मन है करने का, ना ही इसका ये काम है और ना ही कर सकती है। ये बिजनेस की आड़ में ना बहुत बड़ा कोई कांड कर रही है जो कि बहुत जल्दी आप लोगों को वो कांड पता चल जाएगा। क्योंकि वो कांड भी ना ये ऐसे नहीं कर रही है कि छुपाना है, नहीं, वो ये बहुत बड़ा कोई controversy करके सामने लेकर आने वाली है और व्यूज खाने वाली है ये। इसके लिए ये बिजनेस का करी है इसने, और बहुत जल्दी आप लोगों को पता चलेगा कि इसके बिजनेस के आड़ में क्या स्कैम हो रहा है, क्या कांड हो रहा है, कौन सी controversy आने वाली है। ये औरत कभी भी कोई भी चीज़ में परफेक्ट नहीं बनी, ना ये अच्छी बीवी है, ना अच्छी बेटी है, ना अच्छी माँ है, कोई भी चीज़ में ये अच्छी नहीं है। इस वीडियो में भी अगर आप लोग देखोगे ना, चश्मे इसके बच्चों को देखो और इसके बच्चों को देखो और इसको देखो, इतने फुल मेकअप करके दूधू दिखा दिखा के बेशरम की तरह वीडियो बनाई है। और वहीं पे अगर इसके बच्चों को देखोगे, उनके बाल बिखरे हुए और उनकी हालत देखो, उनके कपड़े देखो, साफ नजर आता है कि ये औरत कितनी गिरी हुई और घटिया औरत है। तो वहां से आप लोगों को खुद ही पता चलेगा कि ये औरत की असल हकीकत क्या है, ये किस लिए ये सारे ड्रामे कर रही है और ये किस लिए ये सारा कुछ, अ, सिर्फ और सिर्फ खुद की अय्याशियाँ, खुद के शौक पूरे करना, खुद की मस्तियाँ करना, उसके लिए ये सारा कुछ हो रहा है भाई, ना कि ये बिजनेस के लिए कर रही है। और बिजनेस किसके लिए? बच्चों के लिए। और तैयबा और मुस्तफ़ा को तो ये देखो अभी से काम पे लगा दिए, आगे जाके आप लोगों को पता चल जाएंगी इसकी असल हकीकत भी, कि इसका मैनेजर कौन था और किससे ये क्या काम करवा रही थी। घर में इतनी बड़ी दावत रखी, लेकिन उसके अंदर रेडी कौन था? सिर्फ और सिर्फ पिटारा जानी, बाकी सब जने भिखारी की तरह नजर आ रहे थे। बिल्कुल ही औरत को शर्म नहीं है सच में। बाकी पिटारा, तूने एक बात बोली थी कि मैं अपना बिजनेस और अपना ब्लॉगिंग का सब कुछ अलग-अलग रखूंगी, तो फिर इस वीडियो में कपड़े दिखा दिखा के लोगों को कन्विंस क्यों कर रही थी, लोगों को क्यों बता रही थी कि बहुत अच्छा कपड़ा ये वो है? तूने तो बोली थी ना बिजनेस अलग और ब्लॉगिंग अलग रखूंगी। अरे तेरी जबान पे ही इंसान है ना भरोसा नहीं कर सकता है, तो तू क्या हिसाब से बोल रही है कि तेरे से ऑर्डर किया जाए, तेरे पे भरोसा किया जाए? बिजनेस है ना एक भरोसे की बेस पे होता है, ठीक है। अगर ऑनलाइन इंसान कोई चीज मंगाता है, टूटी फूटी आती है ना, दूसरी बार ऑर्डर करने भी डर कर डर लगता है वो वेबसाइट पे। तो तू तो खुलेआम झूठी नंबर वन साबित हो चुकी है। तू इतनी बड़ी मक्कारन औरत है, तेरे से लोग कपड़े खरीदे, तेरे साथ में लोग डील करे, पागल होएंगे वो लोग, चू होएंगे वो लोग जो तेरे साथ में डील करेंगे और तेरे से कपड़े मंगवाएंगे। खैर बहुत सारी और भी देखना आप लोग, इसके सब फ्रॉड सामने आएंगे। कपड़े का तो आप लोगों ने देख ही ली है किस तरह से ये पकड़ी गई है, किसके किसके कपड़े उठा के लगाई है, बटने लगा लगा के, तो वो सारी चीजें भी जरूर आएंगी। तो चलो इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।